इसको कुछ ऐसे लगाते हैं हम। सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है Shalu Negi. देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से मैं आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ अपनी एक और नई वीडियो में। अभी सुबह के दस बज रहे हैं और आज का मौसम मैं आप लोगों को दिखाऊं तो आज का मौसम बिल्कुल गड़बड़ सा हो रखा है, बारिश आने का मौसम हो रखा है और मौसम किसी टाइम चेंज हो रहा है, हल्की सी धूप भी लग रही है। अभी मैं आ रही हूँ गौशाला पर भैंस को पानी पिलाने। आजकल ना हम अपने पशुओं को अंदर नहीं बांधते हैं, बाहर पर ही बांधा रहता है धूप सेकने के लिए। तो बाकी माँ गई हुई है जंगल घास के लिए या बांझ के लिए, पता नहीं किस चीज़ के लिए गई है। और मैं यहाँ पर गौशाला के सभी काम काज निपटा लेती हूँ और आप लोग वीडियो में बने रहिए। गौशाला से मैं घर आ गई हूँ और अभी अच्छी सी धूप खिल गई है, अच्छा सा मौसम हो गया है। और उधर साइड के खेतों में लंगूर आ रखे हैं तो लोग उनको भगा रहे हैं और लंगूर ना फसल को बर्बाद कर देते हैं। तो बाकी यहाँ पर बहुत सारी पक्षियाँ आ रखी हैं दाना चुगने के लिए। दिन के बारह बजने वाले हैं और मैंने प्रेशर कुकर की अच्छे से पुताई कर दी है मिट्टी से और साथ ही साथ मुझे अभी चावल भी साफ़ करने हैं। एक बार मैं लंच बना लेती हूँ और चावल मैंने चूल्हे में रख दिए हैं और अब जल्दी से यहाँ से पालक निकाल देती हूँ, हरी सब्ज़ी निकाल देती हूँ। वैसे तो ज़्यादा सब्ज़ी यहाँ पर है नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत सब्ज़ी है यहाँ पर। मिक्स सब्ज़ी मैंने निकाल दी है इतनी, यहाँ की ना सब सब्ज़ी मैंने निकाल दी है। ये है राई और पालक मिक्स है, तो मैं इसको एक बार अच्छे से धो लेती हूँ। दिन का खाना बना के मैंने तैयार कर दिया है और माँ भी जंगल से घर आ गई है, तो एक बार खाना खा लेते हैं। शाम के लगभग चार बज रहे हैं और कान्हा भी स्कूल से घर आ गई है और यहाँ पर भात खा रही है। और अभी मैं जा रही हूँ गौशाला भैंस को घास डालने, क्योंकि शाम का मेरा यही काम रहता है। तो बाकी अब मैं चलती हूँ। भैंस को घास डाल के मैं आ रखी हूँ अभी लकड़ियों के लिए, क्योंकि मैंने रस्सी ना साथ में ला रखी थी और लकड़ियों की भारी भी मैंने लगा दी है। और अब चलती हूँ मैं घर की ओर। <laughs> शाम के लगभग साढ़े पाँच बज रहे हैं, माँ गई है कंडारा सामान के लिए तो आती होगी तो मैं चले जाती हूँ भैंस को अंदर बांधने गौशाला तो बाकी अभी मैं चलती हूँ। गौशाला पर मैं आ गई हूँ और लोग का ये टाइम ना पशुओं से दूध निकालने का होता है। कुछ लोग घर चले गए हैं और कुछ लोग गौशाला के काम काज डाल रहे हैं और आजकल ना जो भालू होता है ना, उसका भी डर बना हुआ है क्योंकि जंगल में ना बहुत सारे पेड़ तोड़ दिए हैं बांझ खाने, बांझ के लिखवा खाने के लिए भालू ने। तो बाकी मैं भी जल्दी से अपनी भैंस को अंदर बाँध देती हूँ। यहाँ अंदर ना कुछ ऐसा हो रखा है और इन पत्तियों को मैं यहाँ पर डाल देती हूँ और भैंस को अंदर बाँध लेती हूँ यहाँ पर। भैंस को मैंने अंदर बाँध दिया है और इसको बांझ भी दे दिया है, लेकिन ये बांझ को देख तक नहीं रहा है, पता नहीं क्यों। इसको मैंने घास भी डाल दी है और दरवाज़ा भी बंद कर दिया है और यहाँ पर ये लट्ठा लगा दिया है क्योंकि ये वाला दरवाज़ा ना टूटा हुआ है, तो इसको कुछ ऐसे लगाते हैं हम। गौशालाओं से सभी लोग घर चले गए हैं और यहाँ पर अभी ना थोड़ा सुनसान वाला माहौल हो गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली नई वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए मेरे चैनल पर। जय देवभूमि उत्तराखंड।